Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो कि MNS BSc nursing 2023 से रिलेटेड रहने वाला है। तो एमएनएस का जो शॉर्टलिस्टिंग वाली लिस्ट है वो कल रिलीज हो गई थी इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। I hope आप सभी कैंडिडेट्स ने अपना जो रेफरेंस नंबर है वो चेक कर लिया होगा, ठीक है। तो जिसने भी एमएनएस का एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था तो उन्हें एक उन्हें एक रेफरेंस नंबर मिला था एंड उस रेफरेंस नंबर से आपने उस पीडीएफ में चेक करना था कि आपका रेफरेंस नंबर उसमें है या नहीं है। अगर होगा तो वहां पर उसके ऊपर एक डेट मेंशन होगी एंड उस डेट को आपको रिपोर्टिंग करनी है बेस हॉस्पिटल दिल्ली कैंट में, ठीक है। और साथ ही साथ आपका एडमिट कार्ड भी आ चुका होगा, अगर आपने डाउनलोड नहीं करा तो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना, लॉगिन करके ही आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। तो लॉगिन करोगे वहां पे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा एडमिट कार्ड का, बस उसे डाउनलोड कर लेना। तो एडमिट कार्ड में जो इंस्ट्रक्शंस है वो मैं इस वीडियो में आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूँ एंड वहां पर जाके क्या क्या प्रोसेस किस तरीके से होगा एंड मुझे आप लोगों के जो भी बाकी डाउट्स आए हैं, लाइक कमेंट्स में जो जो डाउट्स आपने किए थे उसके आंसर मैं देने की इस वीडियो में कोशिश करूंगा, ठीक है। तो वीडियो को प्लीज पूरा एंड तक देखना क्योंकि ये वीडियो उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो अपनी स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए अभी जाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहली चीज ये है कि आपने अपना रेफरेंस नंबर चेक कर लिया एंड अगर चेक नहीं भी करा तो डायरेक्टली लॉगिन करके देख लो। अगर आपका एडमिट कार्ड आया हुआ है तो इसका मतलब है कि आप शॉर्टलिस्ट हो चुके हो एंड आपको जो है स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जाना है, ठीक है। तो सीधा सा तरीका ये है अगर आप अपना जो रेफरेंस नंबर है वो सर्च नहीं कर पा रहे। बट मैंने कल बता भी दिया था रेफरेंस नंबर वो जैसे पीडीएफ में सर्च नहीं कर पा रहे थे तो मैंने आपके लिए पीडीएफ जो है वो चेंज कर दी थी, उसको सर्चेबल पीडीएफ में कन्वर्ट कर दिया था एंड उसके बाद आप उसमें अपना रेफरेंस नंबर इजीली चेक कर सकते हो, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप में वो दोनों पीडीएफ पड़ी हुई है, ओरिजिनल वाली भी और सर्चेबल वाली भी। तो जिसने अभी तक नहीं करा तो एक बार जाके आ तो वहां पर चेक कर लेना, अदरवाइज डायरेक्टली लॉग इन करके चेक कर लो और देख लो आपका एडमिट कार्ड आया है या नहीं आया, ठीक है। तो एडमिट कार्ड में जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, लाइक डॉक्यूमेंट्स क्या लेके जाने हैं, कब रिपोर्टिंग करनी है, वहां पे कितने दिन रुकना पड़ सकता है, ट्रैवल का कितना खर्चा मिलेगा, मिलेगा भी या नहीं मिलेगा, ठीक है, वहां पर रुकेंगे या नहीं रुकेंगे, और इस मतलब इस तरीके के जितने भी डाउट्स हैं और वहां जाके आपके साथ मतलब जो भी प्रोसेस आपका जो भी होना है, मेडिकल कैसे होगा, ठीक है, आपका जो टेस्ट है वो किस तरीके से होगा, तो ये सब चीजें मैं जो है आप आपके साथ जो है डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। Because मैंने कल ही बात करी थी मतलब प्रीवियस ईयर जो एक सेलेक्टेड कैंडिडेट है उससे, तो वो मतलब मेरी नोन ही है, ठीक है। तो वो लास्ट ईयर मतलब मैंने उसको गाइड करा था इसके लिए, तो मैंने कल उसको कॉल करके पूछा था कि लाइक क्या क्या जो है चीज़ें रहेंगी एंड जो भी उसने इंपॉर्टेंट चीज़ें मेरे को बताई हैं वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर देता हूँ ताकि वहां जाके आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, ठीक है। तो पहले हम एक एक करके इंस्ट्रक्शंस देखते हैं, उसके बाद मैं बाकी एडिशनल चीजें आपके साथ शेयर करूंगा। तो यहाँ देखो पहला लिखा है इंस्ट्रक्शंस टू the candidates और ये पूरा एडमिट कार्ड आपको अपने साथ लेके जाना है, प्रिंट करवा लेना।
ठीक है। और उसमें ऊपर एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चिपकाना है, वही वाला चिपकाना जो आपने फॉर्म में आप, अ, मतलब, अ, फॉर्म में अपलोड किया था, वही वाला आपको पेस्ट करना है, ठीक है। तो वो कर देना। बाकी इंस्ट्रक्शन क्या है कि तीन कॉपी लेके जानी है आपको एडमिट कार्ड की with self attested photograph affixed on it, ठीक है। तो तीन, अ, जो है फोटोकॉपी होनी चाहिए और उन सभी के ऊपर आपका फोटोग्राफ जो है पेस्ट हुआ होना चाहिए तीनों में। और, अ, फोटो पे जो है अपने मतलब क्या है कि सिग्नेचर कर देना। सेल्फ अटेस्ट का मतलब क्या है कि जो आपका फोटो है तो हाफ ऑफ द सिग्नेचर आपके फोटो से होते हुए बाहर पेपर पे आने चाहिए, इस तरीके से आप सिग्नेचर वहां पे कर देना। No candidate will be allowed entry without the admit card, ठीक है, एडमिट कार्ड के बिना एंट्री नहीं होगी। एंड बाकी कुछ कैंडिडेट्स का डाउट लाइक ये भी है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, लाइक माइग्रेशन उनके पास नहीं है या अभी अगर वो कहीं पर कॉलेज कर रहे हैं तो उनका सब प्रोसेस कैसे होगा, ठीक है, तो वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो यहां देखो सेकंड पॉइंट में ये लिखा है the following documents और certificates are to be produced in original along with one set of self attested copy of all documents, ठीक है। तो ये सभी इन्होंने लिखा है कि ये सभी आपको डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल लेके जाने हैं और इनका एक सेट भी होना चाहिए सेल्फ अटेस्टेड कॉपी का, ठीक है। तो मतलब ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स लिखे हैं वो लेके जाओगे, उसके साथ साथ इनकी एक कॉपी लेके जानी है और उस कॉपी पे, हर कॉपी पे आपके सिग्नेचर होने चाहिए। सेल्फ अटेस्ट का बेसिकली मतलब यही होता है आपने खुद के साइन कर दिए उस पर नीचे, ठीक है, नीचे कहीं पर भी उस डॉक्यूमेंट पे जहां पर भी आपको खाली स्पेस देखे वहां पर आप साइन कर दोगे तो इसका मतलब क्या है कि वो डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्ट हो चुका है, ठीक है। लेकिन यहां पर देखो इन्होंने वन सेट लिखा है, लेकिन मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि कम से कम दो सेट तो लेकर जाना ही जाना। मान लो कुछ भी खराब हो जाए कोई सेट या किसी वजह से कोई भी प्रॉब्लम हो उसमें, तो आपके पास एक एडिशनल कॉपी और होनी चाहिए डॉक्यूमेंट्स की, ठीक है, क्योंकि वहां पर आपको ये सब करने का टाइम नहीं मिलेगा कि आप फोटोकॉपी कराने के लिए कहीं बाहर जा रहे हो, वो सब आपको करने नहीं देंगे। तो इन सब चीजों से बचने के लिए कम से कम दो फोटोकॉपी हर डॉक्यूमेंट की करा के लेके जाना, और तीन करा लोगे तो बहुत अच्छा है, ठीक है। और देखो अगर ये अभी काम नहीं आई तो कभी फ्यूचर में कहीं ना कहीं काम आई जाएंगी, तो वेस्ट नहीं होगी, तो तीन भी करा लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। बाकी एडमिट कार्ड की भी इन्होंने तीन फोटोकॉपी लिखी है। तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट है, क्लास टेंथ की मार्कशीट है, क्लास टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट है, ठीक है। तो मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट कुछ बोर्ड्स में अलग अलग होता है, कुछ बोर्ड में एक ही होता है, ठीक है। तो जिस बोर्ड में अगर एक होता है, मतलब कॉमन होते हैं दोनों चीजें, मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट, तो आप अपनी मार्कशीट के ऊपर चेक करना, लिखा हुआ होगा मार्कशीट कम पासिंग सर्टिफिकेट। अगर इस तरीके से कुछ भी मेंशन ऊपर किया हुआ है आपके मार्कशीट के ऊपर, तो इसका मतलब है कि मार्कशीट भी वही है और सर्टिफिकेट भी वही है। और अगर ऐसा कुछ मेंशन नहीं है तो इसका मतलब है कि मार्कशीट आपकी वो वाली होती है जिसमें आपके मार्क्स लिखे होते हैं सब्जेक्ट्स के, और सर्टिफिकेट फिर एक अलग डॉक्यूमेंट होता है जिसमें ये लिखा होता है कि इस कैंडिडेट ने इस ईयर में क्लास टेंथ अपना पास कर लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से मेंशन होता है, तो देख लेना जो भी लिखा होगा उस पर। उसी तरीके से क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट, क्लास ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट, ठीक है। ट्रांसफर सर्टिफिकेट हो गया, माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया, ये जो आपको स्कूल से मिला होगा। अगर आपने नहीं लिया था स्कूल से अभी तक तो आप प्लीज स्कूल से जाकर ले लो, ओरिजिनल लेके जाने हैं। और देखो आप डिफेंस में जाने वाले हो तो आपका डिसिप्लिन यहाँ पर जरूर देखा जाएगा, तो आप ऐसा मत सोचना कि बस हम कैजुअली चले गए और सब कुछ वहां पर हो जाएगा। एक भी अगर डॉक्यूमेंट आपका मिस होता है वो सीधे आपको बोलेंगे कि आप घर जा सकते हो, ठीक है। वो वहां पर आपके आर्ग्यूमेंट के लिए कुछ भी, कुछ भी वेट नहीं करेंगे, ना ही वो आपको कुछ भी चांस देंगे कि हाँ बेटा आप जो है अपना डॉक्यूमेंट लेकर आ जाओ। तो प्लीज थोड़ा सा भी आपको केयरलेस वहां पर नहीं होना है। जो डॉक्यूमेंट, जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं उन सभी को वैसे का वैसे ही फॉलो करना है। तो ओरिजिनल जब इन्होंने लिखा है तो इसका मतलब है कि ओरिजिनल लेके जाने हैं, साथ में एक सेट चाहिए ही चाहिए। मैं बोल रहा हूँ कि तीन ले जाना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो टेंथ की मार्कशीट, टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ट्वेल्थ का passing certificate, transfer certificate, migration certificate, ठीक है, ये आपके स्कूल का हो गया। फिर नीट यूजी 2023 के स्कोर कार्ड, ठीक है, जो आपका स्कोर कार्ड आया था वो लेके जाना है। और gap certificate, if there is a gap of more than two years between passing of tenth and twelfth examination, ठीक है। तो देखो गैप सर्टिफिकेट हर किसी को जरूरत इसकी नहीं पड़ेगी, ये सिर्फ उन्हीं के लिए है जिन्होंने अपना टेंथ और ट्वेल्थ के बीच में कम से कम दो साल का जो गैप है, मतलब दो साल से ज्यादा का गैप है, मतलब टेंथ से ट्वेल्थ के बीच में देखो दो साल का तो गैप रहता ही है। मतलब अगर टेंथ मान लो किसी ने 2023 में अगर कंप्लीट किया है तो ट्वेल्थ उसका 2025 में ही होगा। लेकिन अगर मान लो किसी ने बीच में गैप लिया था, टेंथ के बाद पढ़ाई छोड़ दी थी एक साल के लिए या फिर एक से ज्यादा सालों के लिए, ठीक है, और फिर उसके बाद इलेवेंथ में एडमिशन लिया, ऐसा कुछ भी हुआ है लाइक मेडिकल इशू की वजह से या कुछ भी ऐसा हुआ है, तो फिर उस केस में आपको गैप सर्टिफिकेट बनाना होगा, ठीक है। और उसके बाद है proof of having passed as regular student to be obtained from school where twelfth completed, ठीक है। तो ये रेगुलर स्टूडेंट का मतलब यही है कि आप अपने स्कूल से जो अपने स्कूल के प्रिंसिपल से एक पेपर पे लिखवा लेना या टाइप करके उनसे लिखवा लेना, उनके सिग्नेचर और स्टैंप होना चाहिए स्कूल का कि ये जो कैंडिडेट है इसने हमारे यहाँ से स्कूलिंग की है एंड इसने टेंथ और ट्वेल्थ जो है ये हमारे स्कूल से ही पास किया है या क्लास ट्वेल्थ हमारे स्कूल से रेगुलर मोड में पास किया हुआ है, ठीक है। तो वो बस इतना उस पर लिखा होगा और उसमें आपका नाम वगैरह होगा, ठीक है, एंड आपके जो प्रिंसिपल है उनके सिग्नेचर हो जाएंगे और आपके स्कूल का स्टैम्प वगैरह जो भी होगा वो उस पर लग जाएगा। तो ये एक सर्टिफिकेट आपको बनाना होगा। उसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, तो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो वहां का डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए ओरिजिनल। फिर आधार कार्ड ओरिजिनल हो गया। उसके बाद है certificate of S C S T if applicable, ठीक है। तो अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो, जो भी कैंडिडेट है जिसने सेलेक्ट करा था अपने फॉर्म में एस सी या फिर एस टी कैटेगरी, तो उनको अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट लेकर जाना होगा। बाकी ओबीसी डब्ल्यू एस इनका कुछ भी कोई सर्टिफिकेट नहीं लेके जाना। अगर आपने जो है मतलब कैटेगरी फिल भी करी थी या कुछ भी ऐसा था तब भी आपको नहीं लेके जाना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर नहीं भी है, ठीक है।
उसके बाद डिपेंडेंट सर्टिफिकेट ऑफ आर्मी या ex service personal personnel from the competent authority if applicable. तो डिपेंडेंट सर्टिफिकेट अगर किसी के पास है, अगर किसी के पेरेंट्स वगैरह आर्मी में हैं या एक्स सर्विस हैं तो वो उनको लेकर जाना होगा। फिर अगर कोई वार विडो है या डिपेंडेंट है या of personnel killed in action, ठीक है, तो ये सब आर्मी वालों के लिए, तो जो भी आर्मी बैट्स हैं वो ये जरूर देख लें कि उनको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, ठीक है। बाकी एनसीसी सी सर्टिफिकेट अगर किसी के पास है तो वो लेके जाएगा। और बाकी स्कूल कॉलेज डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या कुछ भी आपने जो है कहीं पर भी पार्टिसिपेशन अपना किया हो स्पोर्ट्स वगैरह में, तो उसके जो भी सर्टिफिकेट्स हैं वो आपको लेके जाने हैं। और है affidavit with copy of FIR in case of duplicate certificate, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आपको क्या है, अगर मान लो आप आपके जो डॉक्यूमेंट है, कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट है जो खो गया है, ठीक है, और अभी क्या है आपने उसके लिए एफआईआर लिखवाई थी कि मतलब अगर नहीं भी लिखवाई है तो आपको एफआईआर लिखवानी पड़ेगी अपने नियर बाई पुलिस स्टेशन में, ठीक है, एंड वहाँ से उनकी एक, उसकी एक कॉपी लेनी पड़ेगी एफआईआर की, और उसके बाद उसके साथ एक एफिडेविट बनाना पड़ेगा कि मेरा ये वाला जो डॉक्यूमेंट है ओरिजिनल वाला ये खो चुका है और आ, मतलब इसको बनाने में थोड़ा सा भी टाइम लग सकता है। अगर ऐसा कुछ भी है तो आपको जो है एफआईआर के साथ साथ अपना एक एफिडेविट बनाना होगा, ठीक है। अदरवाइज अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं ओरिजिनल फॉर्म में तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद है coloured passport size photograph ten in numbers, तो इन्होंने टेन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ मंगवाए हैं, आप फिफ्टीन या ट्वेंटी लेके जाना, ठीक है। और उसके बाद है certificate of receipt from the institution where the original certificate are submitted for admission. देखो अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जो ऑलरेडी कहीं पर अपनी पढ़ाई कर रहा है, अगर उसके जो सर्टिफिकेट है, मान लो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई है, जो भी चीजें हैं, अगर वो कॉलेज में सबमिट है या कुछ भी ऐसा है, तो आप जो है अपने कॉलेज से लिखवा कर लेके आएँगे, उनसे एक सर्टिफिकेट लेके आएँगे, आपके कॉलेज वाले आपको एक सर्टिफिकेट दे देंगे, ठीक है। जब आप उनको बताओगे कि ऐसा ऐसा केस है तो वो आपको एक सर्टिफिकेट बना के दे देंगे। बस उसमें ये लिखा होगा कि ये जो कैंडिडेट है इसका एडमिशन हमारे यहाँ हुआ है एंड इसके जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स हैं वो हमारे यहाँ सबमिट किए हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद, ठीक है, और बाकी देखो जिसका अभी कहीं पर एडमिशन चल रहा है, मतलब कोई पढ़ाई कर रहा है कॉलेज वगैरह में, तो उसको देखो माइग्रेशन वगैरह तो मिलेगा नहीं, तो ये सब चीजें आपको कॉलेज से ही लिखवा के आनी होंगी कि ये जो कैंडिडेट है ये हमारे यहाँ अभी पढ़ाई कर रहा है एंड इसका जो माइग्रेशन वगैरह है ये कोर्स कंप्लीशन पे मिलेगा। या फिर उसमें ये भी लिखवाना होगा कि अगर इसका सिलेक्शन कहीं और हो जाता है, मतलब जैसे एमएनएस में हो जाता है, तब हम इसको यहाँ से माइग्रेशन वगैरह दे देंगे, ठीक है। तो ऐसा करके आपको इसमें लिखवाना होगा। और देखो इसमें क्या लिखा है कि you will be subjected to medical examination and will not leave the station till it is completed and you are informed of the result of the medical examination. The completion of medical examination may take up to four to five days, ठीक है। तो देखो कम से कम आप, आपको यहाँ पर पाँच दिन का समय लेकर चलना होगा अपने साथ, ठीक है। कम से कम फाइव डेज का जो है आपको यहाँ पर टाइम लेके चलना होगा कि पाँच दिन कम से कम यहाँ पर लग सकते हैं। तो आपके साथ जो भी जा रहा है साथ में, सपोज आपके पेरेंट्स जा रहे हैं, जो भी जा रहे हैं, ठीक है, तो उनको पहले ये चीज बता देना कि कम से कम पाँच दिन लग सकते हैं, तो आपको वहाँ पर रुकने वुकने का खर्चा जो भी है वो खुद से ही करना होगा, खाने पीने का जो भी है सब खुद करना होगा, ठीक है।
और देखो यहाँ पर क्या है, एक और चीज मैं बता दूं कि आप भी जाओगे तो आपको भी वहां पर जो है आ, क्या बोलते हैं, जो आपका बेस हॉस्पिटल है, ठीक है, या जो दिल्ली कैंट है, वहां पर आपको ये स्टे नहीं करवाएंगे। मतलब क्या है कि जो भी आपका प्रोसेस चलेगा फोर टू फाइव डेज, चाहे आपका मेडिकल हो, चाहे आपका क्या बोलते हैं साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट हो, या फिर जो आपका वो होना है क्या बोलते हैं जो सीबीटी मोड वाला टेस्ट होना है, ठीक है। तो ये जितने भी सारे प्रोसेस चलेंगे और बाकी जो इंटरव्यू है, ठीक है, तो ये जो चारों प्रोसेस चलेंगे, तो जो जो ये प्रोसेस चल रहे होंगे, तो ऐसा नहीं है कि चार दिन या पांच दिन आपको वहां अकेडमी में या जो जो भी एरिया है इनका वहां पर आपको स्टे करवाया जाएगा। बेसिकली होगा क्या, आपको मॉर्निंग में रोज का टाइम मिलेगा कि रोज आपको सुबह इतने बजे रिपोर्ट करना है एंड शाम को तीन चार बजे तक ये लोग आपको फ्री कर देंगे एंड तीन चार बजे के बाद जो है फिर आपको बाहर ही स्टे करना होगा, ठीक है। तो अगर आपके साथ कोई पेरेंट्स वगैरह जा रहे हैं तो फिर आप उन्हीं के साथ स्टे करोगे, आपको यहाँ पर अंदर स्टे करने की जो मतलब फैसिलिटी ये सब नहीं देते हैं, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना, क्लियर है। और साथ में लिखा है कि you will be paid TA as per rules if you are an outstation candidate. Second class train fare from the place of residence to the place of screening and back is allowed as TA, ठीक है। तो TA का मतलब होता है देखो ट्रैवल अलाउंस। ट्रैवल अलाउंस यानी कि आपका जो आने जाने का खर्चा है वो ये लोग देंगे। अब आने जाने का खर्चा देखो ये बहुत ही कम देंगे, ठीक है। इन्होंने ये लिखा है कि आपको सेकंड क्लास ट्रेन का फेयर मिलेगा। Second class basically general ticket होता है, तो जब आप ट्रेन में जाते हो तो ट्रेन में जो जनरल कोच होता है उसे हम सेकंड क्लास बोलते हैं। ये सेकंड क्लास एसी नहीं लिखा है यहाँ पर, ठीक है। सेकंड क्लास एसी अलग होता है, थर्ड एसी होता है या सेकंड एसी होता है, फर्स्ट एसी होता है, ये वो नहीं है, ये सिर्फ सेकंड क्लास है। सेकंड क्लास मतलब जो जनरल टिकट होता है सिर्फ वो मिलेगा, क्लियर है। तो वो उसका प्राइस आपको पता है काफी कम होता है एंड मोस्टली कैंडिडेट्स मुझे पता है या तो रिजर्वेशन करवा के जाएंगे स्लीपर वगैरह में या एसी में जाएंगे, तो जैसे भी उनको सही लगता है वैसे जाएंगे। तो उसके अकॉर्डिंग देख लेना, आपको यहाँ पर फेयर जो है वो बहुत ही कम मिलने वाला है, ठीक है। तो आपको जो है जनरल टिकट का जो फेयर है वो ये लोग देंगे, मतलब आने जाने दोनों का, क्लियर है। और उसके बाद जो है बस यही सब लिखा है और इतना कुछ है नहीं। और candidates are advised to have sufficient funds with them for their stay as well as return journey. तो वही सेम चीज जो मैंने बताई कि आपको रुकने का अपना खुद का करना होगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपको अपने हिसाब से जो भी अपना पैसा वैसा लेके जाना है वो आपको लेके जाना होगा, ठीक है। इसलिए इन्होंने लिखा है कि सफिशिएंट फंड्स आपके पास होने चाहिए, ठीक है। तो चार पांच दिन का स्टे आप मान के चलो एंड अगर कहीं पर भी आप होटल वगैरह लेते हो, ठीक है, दिल्ली में मान लो, तो थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास एक मतलब बजट होटल आप मान सकते हो। तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो कि फोर फाइव डेज का आपको कितना लेकर जाना होगा रुकने के लिए। बाकी खाने पीने का भी आपको खुद का ही करना होगा। बट हाँ, I think शायद ये होता है कि जब वो आपका जो प्रोसीजर चल रहा होगा दिन के टाइम पे, तो वो शायद आपको लंच वगैरह वहीं पर देंगे, but I am not sure इसके बारे में। बट हाँ, जब आप वहां पर अंदर होगे तो प्लीज अपने साथ पैसे जरूर रखना। लाइक आपको कुछ भी चाहिए तो वहां पर कैंटीन वगैरह आपको मिलेगी, तो वहां से आप अपना परचेज करके अगर आपको कुछ भी चाहिए होगा तो आप वहां से ले सकते हो खाने पीने के लिए, ठीक है। अब मेरे को ये कंफर्म नहीं है अभी कि आपको वहां पर खाने पीने के लिए कुछ दिया जाएगा, अंदर नहीं दिया जाएगा, या वो बोलेंगे कि you have to take it your, मतलब खुद के खुद के हिसाब से लेना है, ठीक है। तो जो भी होगा, बट हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज यही ध्यान रखना कि जब आप अंदर एंटर हो रहे हो तो अपने साथ जो है five hundred one thousand rupees जरूर रखना, ठीक है। तो ये चीज हो गई। और उसके बाद स्क्रीनिंग डेट की चेंज, स्क्रीनिंग जो डेट है वो आपकी चेंज किसी भी केस में नहीं होगी। और फाइनल मेरिट जो है वो आपकी नीट यूजी के स्कोर पे और toGIGE यानी कि जो आपका सीबीटी वाला टेस्ट है उसके बेसिस पर और इंटरव्यू मार्क्स के बेसिस पे तीनों के मिलाकर यहाँ पर बनेगी, ठीक है। और उसके बाद जो आपका मेडिकल फिटनेस वगैरह है उसको भी अच्छे से चेक किया जाएगा। और उसके बाद है कि it is inform that this admit card does not, मतलब यही है कि सिर्फ इस एडमिट कार्ड के बेसिस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। तो ये तो देखो रहे इसके रूल्स। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूँ, उसको अच्छे से सुन लो। तो क्या होगा कि जैसे जो भी आपको रिपोर्टिंग टाइम मिला है, I think reporting time morning का ही होता है, छह सात बजे का, तो उतने बजे आपको पहुंच जाना होता है, ठीक है। एंड एक चीज यहाँ पर ध्यान रखना, जो भी आपको डेट मिली है, सपोज अगर किसी को ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त मिली है या एटीन्थ ऑफ अगस्त मिली है, तो आप कोशिश यही करो कि एक रात पहले पहुंच जाओ, मतलब एक दिन आप पहले पहुंच जाओ। अगर किसी को ट्वेंटी फर्स्ट मिली है तो ट्वेंटी को आप वहां पर दिल्ली पहुंच जाओ, अगर आप बाहर से आ रहे हो ट्रैवल करके। अगर आप लोकल कैंडिडेट हो तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मॉर्निंग में तीन चार बजे अपने घर से निकलते हो तो भी पहुंच जाओगे। लेकिन अगर आप बाहर से आ रहे हो, लाइक अदर स्टेट से आ रहे हो, तो आप कोशिश यही करो कि आप एक दिन पहले पहुंच जाओ, वहां आराम से स्टे करो एंड उसके बाद मॉर्निंग में आ, मतलब अगर आप रात में स्टे कर रहे हो तो कोशिश यही करना जो इनका बेस हॉस्पिटल है दिल्ली कैंट में, उसके आसपास ही कहीं होटल वगैरह ले लेना, ठीक है। तो उससे आपके लिए सारी चीजें काफी ज्यादा इजीली एक्सेसिबल रहेंगी, तो आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पर टाइम वगैरह की बहुत ज्यादा वैल्यू है, इसको ध्यान में लेके चलना। जो टाइम दिया है उस वो उतने बजे आपको रिपोर्ट करना होगा, उससे थोड़ा भी अगर आप लेट करते हो तो फिर यहाँ पर कोई भी एक्सक्यूज वगैरह नहीं सुना जाता है, ठीक है। तो पहली चीज तो ये हो गई। उसके बाद दूसरा मैंने बताया अपने साथ पैसे वगैरह रखना जब आप अंदर जा रहे हो। एंड तीन चार बजे के आसपास जो है शाम को ये लोग आपको फ्री कर देते हैं, तो आप जो अपने पेरेंट्स को बोल सकते हो, अगर सपोज उनको आना है आपको पिक करने के लिए, तो आप उनको बोल सकते हो कि शाम को जो है चार पाँच बजे तक वो आ जाए, ठीक है, ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। तो ये दूसरी चीज हो गई। और उसके बाद यहाँ पर प्रोसेस देखो कैसे होगा, आपकी चार चीजें होनी है टोटल। मतलब पहला आपका आ, क्या है टीओजीआईजी ही, ठीक है, मतलब पहला मेडिकल है मान लो, फिर उसके बाद टीओजीआईजी वाला जो टेस्ट है वो होगा, ठीक है। उसके बाद इंटरव्यू भी है एक, और उसके बाद आपका साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट है। तो देखो यहाँ पर क्या है, सारी चीजें आपकी ना पैरेलली चलती रहती हैं। मतलब क्या है, जैसे मान लो कि आपकी जो भी रिपोर्टिंग डेट है उसमें सपोज 100 बच्चे आए एक दिन में, ठीक है, तो जब 100 बच्चे अंदर एंटर हो गए तो ऐसा नहीं है कि एक एक प्रोसेस जो है एक एक तरीके से चल रहा होगा। होगा बेसिकली ये, सबसे पहले तो जब आप एंटर करोगे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, लाइक आपका एडमिट कार्ड रहेगा, ठीक है, एडमिट कार्ड से आपके सारी डिटेल्स मैच की जाएंगी, आपका नीट यूजी स्कोर वगैरह चेक किया जाएगा, जो आपने फॉर्म में फिल करा है वही है या नहीं है, ठीक है, और उसके बाद आपके टेंथ ट्वेल्थ के जो भी डॉक्यूमेंट्स इन्होंने मंगाए हैं वो सारे वेरीफाई किए जाएंगे। उसके बाद क्या है, यहाँ पर क्या होगा, लाइक आप uh, मान सकते हो कि जैसे सपोज हंड्रेड कैंडिडेट्स गए तो उनको अलग अलग बैचेस में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। तो लाइक वो बोलेंगे कि थर्टी फोर्टी स्टूडेंट्स जो है वो मतलब सपोज मेडिकल के लिए चले जाओ एंड थर्टी फोर्टी जो है वो अपने टेस्ट के लिए चले जाओ, इस वाले टेस्ट के लिए, और बाकी बीच बीच में जो है कुछ कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाते रहेंगे। तो सारी चीजें जो है मतलब सबकी एक साथ चलती रहेंगे। मतलब कुछ बच्चों का क्या है इंटरव्यू चल रहा होगा, कुछ बच्चों का क्या है सीबीटी वाला टेस्ट चल रहा होगा, सबका एक साथ कुछ भी यहाँ पर नहीं होने वाला, ठीक है। और कुछ बच्चों का क्या है मेडिकल चल रहा होगा, तो सब बच्चों का जो है कुछ ना कुछ अलग अलग चल रहा होगा। और यहाँ पर देखो एक चीज ध्यान रखना कि जब आप वहां अकेडमी में होगे या मतलब वहां बेस हॉस्पिटल में होगे तो प्लीज बहुत ज्यादा अलर्ट रहना, ठीक है। लाइक आपको कहाँ से कौन बुला रहा है, किस चीज के लिए बुला रहा है, आपको कहाँ पर जाना है, तो वो सारी चीजें मतलब बहुत ज्यादा अच्छे से ध्यान रखना। आपको सब चीजें अच्छे से ऑब्जर्व करके रखनी होंगी और अलर्ट काफी रहना होगा। अगर मान लो आपका क्या बोलते हैं कि आपको बुला लिया मेडिकल के लिए तो आपको तुरंत जाना है, ठीक है, और ऐसा नहीं कि बस आ, कि मतलब हमें कुछ पता ही नहीं है और बाकी चीजें जो है साथ में चल रही है, तो कोई भी चीज आपसे मिस नहीं होनी चाहिए, इसलिए आपको काफी ज्यादा ऑब्जर्वेंट रहना पड़ेगा वहां पे, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं। और बाकी देखो 80 मार्क्स का रहता है वो आ, क्या बोलते हैं जो आपका सीबीटी वाला टेस्ट होता है, तो जितना आता हो उतना ही करना, क्योंकि उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। और देखो इसमें क्वेश्चंस देखो कुछ भी पूछे जा सकते हैं, तो ये है कि जितना आता हो बस उतना ही करना, नेगेटिव करने की उसमें जरूरत नहीं है, ठीक है। और वो टेस्ट वगैरह देखो बहुत ज्यादा इफेक्ट आपकी मेरिट पे नहीं डालेंगे, क्योंकि जो आपका ज्यादा वेटेज है, जो सबसे ज्यादा वेटेज है वो आपके नीट स्कोर का ही है, ठीक है। तो बाकी टेस्ट में आप जैसा परफॉर्म कर पा रहे हो वो अपना बेस्ट देना, और ये मत सोचना कि ये चीज मेरी खराब हो गई या कुछ भी ऐसा हो गया तो आप उसके लिए होपलेस हो जाओ, क्योंकि एट the and आपके साथ कुछ भी हो सकता है वहां पे, ठीक है। अगर आपसे कोई अच्छा परफॉर्म करके आ रहा है साथ वाला और आपको लग रहा है कि भाई इसने काफी अच्छा परफॉर्म किया है, तो वहां पर कई बार ऐसा भी होता है कि भाई उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया लेकिन फिर भी उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, और आपने थोड़ा एवरेज परफॉर्म किया है हर चीज में, तब भी आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो जा रहा है, ठीक है। बाकी आ, अपना जो भी मतलब मेडिकल एग्जाम वगैरह वो सारी मेडिकल एग्जामिनेशन आपके सारे होंगे, लाइक ब्लड टेस्ट हो गया और जो जो भी आपके एक्सरे वगैरह होने हैं और क्या बोलते हैं आ, मतलब जो भी आपका टेस्ट होना है, ठीक है, लाइक कार्डियो वगैरह के टेस्ट होने हैं, हार्ट से रिलेटेड जो भी टेस्ट होने हैं, ठीक है, ईसीजी वगैरह, ये सारी चीजें होंगी।
और बाकी अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, ये सब चीज़ें होंगी, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। बाकी हीमोग्लोबिन वगैरह आपका बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, लाइक ट्वेल्व से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तो बस इतना ही है। और मैंने बता दिया, डॉक्यूमेंट्स का बता दिया, लाइक माइग्रेशन वगैरह आप करेंगे तो आप अपने कॉलेज से लिखवा के और साथ में आपको एक एफिडेविट भी वहाँ पर सबमिट करना होगा। तो एक एफिडेविट भी बनवा लेना कि लाइक मेरा जो माइग्रेशन वगैरह है वो मेरा यहाँ पर है, क्योंकि मैं ऑलरेडी एक कॉलेज में हूँ, मेरा ऑनगोइंग कोर्स ये वाला चल रहा है, ठीक है, जिस वजह से मुझे माइग्रेशन नहीं मिल सकता। बट हाँ, अगर मेरा सिलेक्शन एमएनएस में हो जाता है तो उसके बाद जो है मैं अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं माइग्रेशन वगैरह वो यहाँ पर सबमिट कर दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया। और बाकी कोई बॉन्ड मनी के बारे में भी पूछा था, लाइक यहाँ पर कुछ बॉन्ड सिस्टम वगैरह है या नहीं, तो देखो बॉन्ड सिस्टम तो होगा ही, क्योंकि यहाँ पर आपको वो एज एन ऑफिसर सेलेक्ट कर रहे हैं, वो आप पर इतना खर्चा करने वाले हैं फ्यूचर में, तो बॉन्ड मनी काफी अच्छा खासा रहता है, बट मुझे एग्जैक्ट अमाउंट नहीं पता। बट हाँ, मिनिमम आप मान के चल सकते हो। जैसे कोई कैंडिडेट पूछ रहा था कि नेक्स्ट ईयर सपोज मेरा एमबीबीएस में हो गया अगर, ठीक है, वैसे तो देखो ऐसा सोचना भी मत कि वहां जाके आपको इतना पढ़ाई के लिए टाइम मिल जाएगा कि आप नीट की प्रिपरेशन दोबारा कर पाओगे, ठीक है। पूरा दिन सुबह से लेकर रात तक बहुत ज्यादा बिजी रहने वाला है। तो फिर भी हाँ, अगर ऐसा आप सोचते हो कि लाइक एमबीबीएस में हो जा रहा है या कुछ भी ऐसा है, नेक्स्ट ईयर आप कुछ और ज्वाइन करना चाहते हो, तो आपको अच्छा खासा अमाउंट वहां पर पे करना होगा, ठीक है। मतलब आ, मैं श्योर नहीं हूँ, बट हाँ कम से कम आप टेन लैक्स मान के चल सकते हो, ठीक है। क्योंकि अगर आप अपनी वैकेंसी को छोड़ते हो तो वहां मतलब ये है कि आपको पता भी नहीं है कि एक ऑफिसर बनाने के लिए कितना जो एक्सपेंडिचर है वो गवर्नमेंट की तरफ से आपके ऊपर एक्सपेंड किया जाता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना। तो काफी अच्छा खासा अच्छा खासा अमाउंट है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप ज्वाइन कर रहे हो तो मतलब पूरे मन के साथ करना, क्योंकि फिर आपको एक हैवी अमाउंट जो है उसके लिए पे करना पड़ सकता है एज अ पेनल्टी, ठीक है। तो बाकी मेरे कंफर्म नहीं हूँ कि कितना अमाउंट है, एक बार चेक कर लेना, ठीक है। क्योरा वगैरह पे आपको आंसर इसका मिल जाएगा, बट हाँ मतलब काफ़ी सही अमाउंट होगा, ठीक है, इतना छोटा मोटा अमाउंट नहीं होगा। तो बस इतना ही है, और बाकी तो मुझे लगता नहीं कि कुछ और भी आपके डाउट्स होंगे, मैंने इसके बारे में बता दिया है, ठीक है, जो भी आपका प्रोसेस वगैरह होगा, और कुछ इतना खास है नहीं, ठीक है। और देखो जिसकी जैसी भी प्रिपरेशन है, बट हाँ अगर आपको चांस मिला है तो ज़रूर आप यहाँ पर जो है अटेम्प्ट देकर आओ, आपको एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बस इतना ही है। बाकी अपने सर्टिफिकेट्स वगैरह जो भी हैं आपके, जो भी अचीवमेंट्स वगैरह वो सारे ले जाना। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। तो यही आपके सारे इंस्ट्रक्शंस थे। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे से मिस हो गई, जो आपको अपनी विलिंगनेस बताने के लिए एक मेल आया होगा, ठीक है। आप सभी कैंडिडेट्स को एक मेल रिसीव हुआ होगा अपनी ऑफिशियल मेल आईडी पे। अगर आपने अभी तक चेक नहीं करा तो अपनी ऑफिशियल मेल आईडी खोल के देखना, मतलब जिससे आपने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। तो उस मेल आईडी पे ये एक मैसेज आया था कि आपको जो है अपनी विलिंगनेस सेंड करनी है कि आप जो है स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आओगे या नहीं आओगे, ठीक है। तो उसमें कुछ नहीं है, बस सब्जेक्ट में डाल देना Willingness for MNS screening test, ठीक है, और उसमें एक पैराग्राफ दिया हुआ है, उसी को सेम कॉपी करना और उसमें जो बीच बीच में स्पेसेस दिए हैं लाइक रेफरेंस नंबर या नेम या जो भी चीजें हैं, बस वो फिल कर देना, ठीक है। उतना फिल करके बस उनको सेंड कर देना, उतना सही काम करना है willingness, willingness के लिए, और कुछ भी नहीं करना, बस इतनी इन्फॉर्मेशन दी, ठीक है। तो बस अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। और कोई डाउट हो तो फिर मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना या फिर मेरे को इंस्टा पे भी डीएम कर सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.